त्रीदो सिद्धान्त अईर्वेद में त्रीदो सिद्धान्त की विश्कूत व्यक्या है वात पित तकफ दोशों के शरीर में बढ़ जाने या प्रकूत पित होने पर उनको शांत करने के उपायों का विशत वर्नन है आहर के प्रतिक द्रव्य के गून दोश का सुष्म विश्लेशन है त्रितू चरिया दिन चरिया आदि के माध्यम में स्वास्त रक्षक उपयोग का सुंदर विवेचन है तथा रोगों से बचने वह रोगों की चिरस्थाई चिकिस्ता के लिए पत्य अपत्य पालन के लिए उचीत मार्गदर्शन है आईरुवेद में पर हेज पालन के महत्व हो आजकल आधुनिक डॉक्टर भी समझने लगे है और आवशक पर हेज पालन पर जोर देने लग गए है वात पित्त कफ रोग लक्षन पेटफुल ना दर्द दस्त मरोड गैस खट्टी धकारे ऐसे डि खुन जाना लिूकोरिया गरबाशय ओरी में छाले अंडगोश बढ़ना एलर्जी कुझली शरीर में दाने शित निकलना कैसी भी सिर्दद मदु में हसे उत्पन शिक्रपतन कमजोरी इंसुलीन की कमी पिलिया खुन की कमी बवा सीर सपेद दाग महावारी कम ज्यादा आध वात रोग लक्षन अस्ची प्रकार के वात साथ प्रकार के बुखार गुटना कमर जोडो में दर्द संदिवात स्पॉंडिलाइसिस लकवा गठिया हाथ पेर शरीर का अपना पुरे शरीर में सुजन कही भी दबाने से गड़ा हो जाना लिंगदोश नामर्दी इंद्री म लूजपन नसों में टेडापन छोटपन उत्ते जना की कमी मंद वुद्धी वीर्य की कमी बुड़ापी की कमजोरी मिर्गी चक्कर एकांत में रहना आदी यह वात रोग लक्षन है कफ रोग लक्षन बार बार सरदी खासी शिंग के आना एलर्जी यो सीनो पिलिया नजला टीबी सीने में दर्द घबराहट मृत्यु भई हार्ड अटेक के लक्षन स्वास फुलना गले में दर्द गाट सूजन टांसील कैंसर के लक्षन थाईराइट ब्लड प्रेशर बिस्तर में पेशाप करना शरीर मुह से बदभू लिवर किड्नी का दर्द सूजन सेक्स इच टापन जांगो का आपस में जूडना गुपतांग में पुझली घाव सुजा कान बहना शरीर फूल जाना गर्बर नली का चोक होना कमजोर अंडा जू अंडानू अधी यह सभी त्रीदो सिद्धान्थ है वात्पित्त कप्रोक के लक्षन है स्वस्त रहिए सुरक्षित र झाल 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 झाल